हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे मुहावरे। चलो, चित्रों को देखकर उनके नीचे लिखे वाक्यों को पढ़ते हैं। पहला चित्र हमारे सामने है। राम जी के अयोध्या लौटने पर अयोध्या वासियों ने आँखें बिछा दी। आँखें बिछा दी। अगले चित्र में क्या कहा गया है? पुलिस को देखते ही चोर नौ दो ग्यारह हो गए। क्या हो गए चोर? नौ दो ग्यारह हो गए। तो बच्चों, ऊपर दिए वाक्यों में ऐसे शब्दों का प्रयोग किया गया है जो सामान्य अर्थ को छोड़कर विशेष अर्थ प्रकट करते हैं, जैसे आँखें बिछाने का यह मतलब नहीं है कि आँखें निकाल कर रख देना, बल्कि इसका अर्थ है प्रेम पूर्वक स्वागत करना। ऐसे विशेष अर्थ प्रकट करने वाले शब्द ही मुहावरे कहलाते हैं। भाषा को अधिक प्रभावशाली बनाने के लिए मुहावरों का प्रयोग किया जाता है। इनका एक विशेष अर्थ होता है। वाक्यों में प्रयोग करते समय मुहावरों का रूप भी बदल जाता है। आइए कुछ मुहावरे पढ़ते हैं, उनके अर्थ और वाक्य प्रयोग समझ लेते हैं। पहला है आँखें दिखाना। इसका अर्थ है गुस्सा करना। यानी कक्षा में देर से आने पर अध्यापक ने राहुल को आँखें दिखाई। अगला है अंगूठा दिखाना। इसका अर्थ साफ़ मना कर देना। वाक्य प्रयोग कैसे होगा? सीमा से पुस्तक मांगने पर उसने अंगूठा दिखा दिया। और तीसरा है अंधे की लाठी। इसका अर्थ है एकमात्र सहारा। श्रवण अपने माता पिता के लिए अंधे की लाठी के समान था। आकाश पाताल एक करना, यानी बहुत परिश्रम करना। सचिन ने कक्षा में प्रथम आने के लिए आकाश पाताल एक कर दिया। उल्टी गंगा बहाना, यानी प्रतिकूल बातें करना। हमारे नेता अपने स्वार्थ के लिए उल्टी गंगा ही बहा देते हैं। बाएँ हाथ का खेल, यानी आसान काम। सुंदर चित्र बनाना तो रमेश के लिए बाएँ हाथ का खेल है। कान भरना, इसका अर्थ हुआ चुगली करना। कई छात्रों को अध्यापक के कान भरने की आदत होती है। अगला है किताबी कीड़ा, यानी सदा पढ़ाई में लगे रहना। हमारी कक्षा में रमेश तो किताबी कीड़ा है। अगला है गागर में सागर भरना, यानी थोड़े शब्दों में अधिक बात कहना। महात्मा लोग गागर में सागर भर देते हैं। अगला है आँखों का तारा।
यानी बहुत प्यारा। प्रत्येक बच्चा अपने माता पिता की आँखों का तारा होता है। अगला है गोबर गणेश। इसका अर्थ हुआ मूर्ख। सोहन तो बिल्कुल गोबर गणेश है। अगला, घोड़े बेचकर सोना, यानी गहरी नींद में सोना। परीक्षा के बाद तो छात्र घोड़े बेचकर सोते हैं। अगला है दांत खट्टे करना, यानी बुरी तरह हराना। युद्ध में भारत ने पाकिस्तान के दांत खट्टे कर दिए। और अगला है लाल पीला होना, यानी गुस्सा होना। छात्रों को शरारतें करते देख अध्यापक लाल पीले हो गए। उम्मीद करती हूँ बच्चों, आपको मुहावरों को अच्छे से ज्ञान हुआ होगा। अब आप इसका अभ्यास कार्य स्वयं कीजिए।